Hello guys, आपने काफी बार Would के यूजेज को पढ़ा होगा, काफी वीडियोज भी आपने सर्च की होगी, लेकिन फिर भी आपकी कंफ्यूजन दूर नहीं हो पाई होगी। लेकिन आज इस वीडियो को देखने के बाद Would से रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन हैं, जितने भी आपके डाउट हैं, सभी क्लियर हो जाएंगे। केवल आपने इस वीडियो को ध्यान से देखना है। मैं यहाँ Would के यूजेस पर बात नहीं कर रही हूँ, मैं ये बात कर रही हूँ कि Would को किस किस सिचुएशन में यूज किया जा सकता है। क्योंकि जब हम स्पीकिंग करते हैं तो मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग क्या होती है कि किस सिचुएशन में हम क्या लगाएं। तो बस आज सिचुएशन की बात करेंगे कि Would को किस किस सिचुएशन में हम लगा सकते हैं। सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना देर करते हुए। आपके सामने मैंने कुछ Would के यूजेस के सिचुएशंस लिखी हुई है, ना कि यूज। यूज तो हम इसे बोल सकते हैं 20 भी होते हैं, 25 भी होते हैं, बट नहीं, सिचुएशन आपकी 10 टू 11 होती हैं। केवल इन्हीं में हम Would का यूज करते हैं, बाकी हम Would का यूज कहीं कर ही नहीं सकते। ये जरूरी नहीं है कि मैं Would का यूज आपको पढ़ाऊं उसके 4 सिचुएशन है, जी नहीं, सिचुएशन एक, यूज 4, इस टाइप से हम Would को कवर करेंगे। आप पहले इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप एक एक को बारी बारी समझ सके और पढ़ सके, राइट। अब जो Would है, कुछ स्टूडेंट ये समझते हैं Would क्या है, विल का पास्ट है, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है, हर सिचुएशन में विल के पास्ट के रूप में हम Would का यूज करेंगे। केवल एक सिचुएशन होती है हमारी direct speech into indirect speech. जब हम डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं सेंटेंस को, तब हम विल के पास्ट के रूप में Would को यूज करते हैं। जैसे पहली सिचुएशन हम यही लगा लेते हैं, राइट। जैसे मैंने कहा उसने मुझसे कहा। अब यहां हम जब डायरेक्ट स्पीच नहीं होके इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं तो पहले इनडायरेक्ट कोमा होती है हमारे, उसके बाद जो भी कहते हैं वो इनडायरेक्ट कोमा के अंदर होता है। उसने मुझसे कहा वह मुझसे मिलेगी। अब जो ये है ना, इस टाइप के भी हम 4 सिचुएशन पढ़ेंगे, केवल एक Would के रिलेटेड में हम 4 सिचुएशन देखेंगे। तो पहली सिचुएशन यही होती है जब हम विल को आप पास्ट में यूज करते हैं। अब काफी स्टूडेंट क्या है, इस सेंटेंस को बनाएंगे, उसने मुझसे कहा, he said to me, फिर यहां दैट लगाएंगे, उसके बाद बनाएंगे she will meet me. Okay, but जो ये सेंटेंस है ये आपका रॉन्ग होगा। अब जब रॉन्ग होगा तो ये भी पता होना चाहिए कि भाई क्यों रॉन्ग होगा हमारे सेंटेंस। ये तो सही है कि उसने कहा क्यों मिलेगी, गागेगी आ रहा है तो हमारा विल आना चाहिए, बट ऐसा नहीं है। जब हम इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं तो आपने देखा होगा, अगर आपने नरेशन पढ़ी होगी तो आपको आता होगा, अगर आपने नरेशन नहीं पढ़ी है तो चैनल पे जाके नरेशन की वीडियो आप देख सकते हैं, आपको इजीली समझ आ जाएगा। लेकिन मैं यहाँ आपको नरेशन नहीं पढ़ा रही हूँ, आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट बनाना नहीं बता रही हूँ, केवल Would के टॉपिक को समझने के लिए इसको समझना जरूरी हो जाता है, राइट। उसने मुझसे कहा, अब यहाँ उसने कहा ही, अब देखो यहाँ पर जो है अगर मुझसे कहा सेड टू मी, अगर सेड के बाद टू और ऑब्जेक्ट आता है तो ऑलवेज किसमें चेंज होता है, टोल्ड, ही टोल्ड मी। अगर सेड के बाद टू नहीं आता है यानी कि ऑब्जेक्ट नहीं आता है उसके बाद टू के बाद, तो सेड का सेड ही रहता है, ये आपने ध्यान रखना है। अगर टू आता है ऑब्जेक्ट आता है तो आप टोल्ड लगाएंगे। तो he told me, inverted comma हटाई, that she would meet me. अब ये जो सेंटेंस है आपका ये राइट होगा। अब इसका कोई ना कोई लॉजिक तो होगा, कोई ना कोई रूल तो होगा, हम ऐसे कैसे मान लें कि भाई ये राइट और ये रॉन्ग है। आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, तो मैं आपको बता देती हूँ, जब भी आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बोलेंगे तो आपका जो पहला पार्ट है वो तो आपका सेम रहेगा, लेकिन जब सेकंड जो पार्ट आएगा उसमें विल की जगह आप Would का यूज करते हैं। केवल ये मैंने यहाँ बताया है कि विल का पास्ट में ऐसे चेंज होता है, बट जब हम स्पीकिंग करते हैं तो हम कैसे Would का यूज करें, अब आ जाते हैं इस बात पे। तो आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। जैसे एक सिचुएशन तो हमारी ये हो गई कि जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो हम विल का Would में चेंज करते हैं, राइट। एक होता है फ्यूचर इन पास्ट, जब हम पास्ट में फ्यूचर की बात करेंगे तो भी हम Would का यूज करते हैं, वो देखते हैं। नोट, यानी कि जो जरूरी चीजें मैंने यहाँ पे लिख दी है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यदि पहला सेंटेंस पास्ट में आता है तो ऑलवेज सेकंड जो सेंटेंस होता है वो हमारा Would से ही बनेगा, लेकिन सेंटेंस की जो सेंस होगी वो गा गे गी की आएगी। आपको ऐसा लगेगा कि ये फ्यूचर का है, बट ये फ्यूचर का होगा नहीं, पास्ट में ही कोई काम होना था और हो चुका है, वो कंप्लीट हो चुका है। पास्ट की सिचुएशन में ही कोई काम हो गया, यानी कि पहला क्लोज हमारा पास्ट का, सेकंड क्लोज में हम Would का यूज करेंगे, विल का यूज हमारा करना गलत हो जाएगा, राइट। ये छोटी-छोटी चीजें आपने याद रखनी है ताकि Would पे आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे।
पहले सेंटेंस देख लीजिए, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। मुझे पता था कि वह नहीं आएगी। अब मुझे पता था, दो सेंटेंस दिख रहे होंगे आपको यहाँ पर। मुझे पता था यानी ये पास्ट है, पता था, और यहाँ पर वह नहीं आएगी, ये फ्यूचर। यानी जब पास्ट में हम फ्यूचर की बात करेंगे तो हम क्या करेंगे, Would का यूज करेंगे, यहाँ हम विल का यूज नहीं करेंगे। मुझे पता था। अब क्या होता है, नो होता है पता होना, जानना, उसकी सेकंड फॉर्म क्या होगी, न्यू, I knew. अब आप यहाँ दैट का यूज कर भी सकते हैं, नहीं करना है तो आप यहाँ कोमा देके सेंटेंस कंप्लीट कर सकते हैं, right. She would not come, इस तरह से यहाँ आप विल का यूज नहीं करेंगे, राइट। अब हमारे पास कुछ खास ऐसी वर्ब होती हैं जो हम डेली अपने स्पीकिंग में यूज करते हैं। मुझे पता था तुम नहीं आओगे, क्या तुम्हें पता था मैं नहीं आऊंगा, क्या ऐसा हो सकता है या ऐसा हुआ, जो भी सिचुएशन, यानी कि पास्ट में अगर पहला क्लोज है तो आपने याद रखना है सेकंड क्लोज ऑलवेज आपका Would से बनेगा। अब कुछ वर्ब कैसे होते हैं वो देख लेते हैं। जैसे नो होता है पता होना, इसके सेकंड न्यू यानी मैं जानता था, मुझे पता था। थिंक सोचना, मैंने सोचा, मैंने सोचा तुम नहीं आओगे, मैंने सोचा वो आ जाएगा, मैंने सोचा पापा मुझे डांटेंगे, मैंने सोचा मम्मी खाना बना रही होगी। अब गा गे की सिचुएशन आ रही है हमारी सेकंड सेंटेंस में, देखने में लगेगा फ्यूचर में बना दे, ठीक है, लेकिन जो काम था वो पास्ट में हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे फील, मुझे महसूस हुआ कि तुम आओगे, मुझे महसूस हुआ तुम्हारा फोन आएगा, मुझे जो भी फील हुआ आप इनकी जगह पर यूज कर सकते हैं। सेंस यानी सेंस यानी आभास हुआ, मुझे किसी चीज का आभास हुआ, फिर आप सेकंड सेंटेंस लगाएं। लेकिन शर्त यह है सेकंड सेंटेंस में आपका गे, गा गे गी ही आना चाहिए, तो आपका ये रूल काम करेगा, राइट। कुछ एग्जाम्पल देखते हैं ताकि इजीली आपको समझ आ सके। अब एग्जाम्पल देखते हैं। मुझे लगा पापा मुझे पीटेंगे। जैसे मैं घर में बच्चे ने, किसी बच्चे ने भी कोई शरारत की है और पापा उसको डांटे जा रहे हैं, डांट रहे हैं, डांट रहे हैं, और अचानक डांटते डांटते जब पापा खड़े होते हैं तो क्या लगता है हमें, कभी पापा मुझे पीटेंगे तो नहीं, ऐसे लगता है ना। तो मुझे लगा, मुझे लगा यानी पास्ट में कोई काम हुआ है और पीटने का काम भी हो चुका है, ये ध्यान रखना है केवल। मुझे लगा I thought या I felt भी यूज कर सकते हैं कि मुझे लगा, महसूस हुआ, फील हुआ कि पापा मुझे पीटेंगे। दैट पापा की जगह मैंने यहाँ यू लगा दिया, लेकिन यहाँ पर पापा आएगा फादर।
अगर तुम मुझे पीटोगे तो आप यू का यूज करेंगे। Would बीट मी यानी कि मुझे ऐसा लगा। मुझे लगा तुम मुझे फोन नहीं करोगे। भाई लास्ट में तो गागेगी ही आ रहा है ना, केवल यही चीज देखनी है। मुझे लगा I thought या मैंने सोचा, आप यहाँ पर I thought, I felt का यूज कर सकते हैं, या मुझे पता था I knew का यूज कर सकते हैं। जैसे भी आपने बोलना हो, क्योंकि जो english होती है ना उसको रटाफिकेशन से नहीं सीखा जाता, उसको फील किया जाता है कि आप किस सिचुएशन में किस वर्ड का यूज कर रहे हैं। कोई भी सिचुएशन में कोई भी वर्ड यूज करना गलत नहीं होता है। बस आपने एक चीज ध्यान रखनी है कि जब आप बोल रहे हैं तो आपको पता है कि आप किस सिचुएशन में उस वर्ड का यूज कर रहे हैं, राइट। मुझे लगा I thought that you would not call me. अब हम यहाँ ऐसे बोल दें, मुझे लगा तो मैंने बोल दिया, मुझे नहीं लगा, मुझे नहीं लगा तुम मुझे कॉल करोगे, या मुझे नहीं लगता था, ऐसे भी तो बोल सकते हैं, मुझे नहीं लगता था तुम कॉल करोगे। अब मुझे नहीं लगता था यानी कि हमने नहीं की सेंस में यहाँ पर डिड का यूज करना है, ये ध्यान रखना है। और डिड के साथ हम थिंक का यूज करेंगे, फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे, क्योंकि डिड हमेशा फर्स्ट फॉर्म लेता है। तो I did not think that you would not call me. इस तरह से आप सेंटेंसेस मेकिंग करेंगे, केवल जो आपका पहला क्लोज है वो चेंज हो जाएगा। आगे देखते हैं, मुझे लगा मेरी सैलरी नहीं बढ़ाई जाएगी। अब ये सेंटेंस क्या है आपका, पैसिव का है कि सैलरी नहीं बढ़ाई जाएगी। इसमें क्या है, ऑब्जेक्ट पे जोर दिया जा रहा है। ऑब्जेक्ट क्या है, salary, right. I felt that यानी कि मुझे लगा, क्या लगा, salary would not be increased. अब यहाँ नहीं बढ़ाई जाएगी, बी का यूज हुआ। और हमारे क्या होता है, जो पैसिव होता है उसमें ऑलवेज हम थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं, राइट। इस तरह से भी आप सेंटेंस बना सकते हैं। अब ये Would से रिलेटेड आपकी मैंने तीन सिचुएशन बता दी है। एक सिचुएशन और है जो हम Would केवल सिंगल वर्ड Would का यूज करते हैं, जो पहला क्लोज हमारा पास्ट में और सेकंड हमारा फ्यूचर में होता है, यानी देखने में, राइट। एक सिचुएशन और है जो हम मोस्टली बोलते हैं, मुझे पता नहीं था शादी के बाद ये सब कुछ करना पड़ेगा, मुझे पता नहीं था तुम शादी के बाद बदल जाओगे। इस टाइप से भी हम काफी सेंटेंसेस बोलते हैं ना, तो वो भी हम सीखने वाले हैं। मुझे पता था तुम ये ही कहोगे, ऐसे भी बोलते हैं हम। I knew that you would say the same. अगर मैं यहाँ बोलूं मुझे पता नहीं था तुम ये कहोगे, तो मुझे पता नहीं था, I did not, या आप डिडंट का यूज कर सकते हैं, I didn't, क्या नहीं पता था, यहाँ पर आप नो का यूज करेंगे, न्यू का यूज नहीं करेंगे। Know that you would Say the same, right. इस तरह से आप सेंटेंस बना सकते हैं। अगर मैंने ये कहा क्या तुम्हें पता था कि वो आएगी, क्या तुम्हें पता था, तो क्या पहले आएगा हमारा, यानी what, what did you know that she would come. इस तरह से आपने काफी सेंटेंस की practice करनी है और मोस्टली स्पीकिंग में ये यूज होते हैं। आपने खुद से ऑब्जर्व किया होगा, जब आप इस टॉपिक पे अच्छे से कमांड करना चाहते हैं तो आपने ज्यादा से ज्यादा practice करनी है, राइट। अब चलते हैं हम अपनी अगली सिचुएशन पे। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। एक सिचुएशन ये होती है जब हम ये बोलते हैं मैंने ऐसा सोचा नहीं था, यानी कि लाइफ में जब आपने कभी ऐसा सोचा नहीं था और वो काम हो जाता है। जैसे मैंने कहा मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं आपको यूट्यूब पर पढ़ाऊंगी, ये भी तो सिचुएशन होती है कि मैंने कभी सोचा नहीं था। जब इस टाइप की सिचुएशन में आपने सेंटेंस बोलने होंगे तो वो भी आपके Would से ही बनेंगे। तो इस वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने सिचुएशन एक बताई आपको, बट इसके यूजेज चार बता दिए हैं। तो बस यही होता, अगर यूजेज को गिनने बैठेंगे तो 20-25 हो जाते हैं, बट सिचुएशन आपकी इतनी ज्यादा नहीं होती, 11 टू 12 होती है। तो देख लेते हैं ये भी हम। जब इस सिचुएशन की बात करेंगे तो जो पहला क्लोज होगा हमारा, पहला सेंटेंस होगा, वो हमारा पास्ट परफेक्ट से बनेगा, it means had से बनेगा। आपको अगर यकीन नहीं होता है कि मैम ये कैसे हो सकता है, तो आप किसी भी न्यूज़पेपर को पढ़ के देखेंगे, किसी भी मैगजीन को पढ़ेंगे, और ये सब छोड़ो, अगर आप कोई भी english मूवी देखते हैं तो उसमें इस टाइप के सेंटेंसेस बोले जाते हैं और देखने को मिलते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं जब आप इसमें स्पीकिंग में इनको यूज करते हैं, राइट। तो उनके साथ हमारा जो सेकंड सेंटेंस होगा वो Would से बनेगा, राइट। देखते हैं, मैंने कभी सोचा ना था, यानी कि लाइफ में आपने जब बोलना हो कभी ऐसा सोचा नहीं था, तो आप हैड से बनाएंगे कि वह मुझे धोखा देगी, ठीक है। देखो सिचुएशन वही है, पास्ट में काम हो गया है, उसने सोचा नहीं था और जो धोखा देने का काम भी हो गया है, बट यूजेज अलग अलग है, right. I had never thought that she would deceive me, यानी कि चीट मी भी कह सकते हो आप, डिसीव मी भी कह सकते हो, राइट। मैंने कभी, अगर आप ये बोलना हो यहाँ पे, मैंने कभी सोचा ना था, क्या तुमने कभी सोचा था, ऐसे भी तो बोल सकते हैं। तो आप पहले क्लोज को चेंज करेंगे, बाकी जो सेकंड सेंटेंस आपका सेम रहेगा, Would से बनेगा, राइट। मैंने कभी सोचा ना था कि शादी के बाद मेरी लाइफ ऐसी होगी। अब जो काफी वाइफ्स होती हैं उनको होता है ना कि मुझे नहीं पता था ऐसी मेरे, मेरे को ऐसा घर मिलेगा, या शादी के बाद मुझे नौकरी करनी पड़ेगी, या शादी के बाद मुझे नौकरों की तरह काम करना पड़ेगा, इस टाइप से तो बोलते हैं सेंटेंसेस। तो बस मैंने इसीलिए सेंटेंस ले लिया है, कभी मैंने सोचा ना था शादी के बाद मेरी लाइफ ऐसी होगी। I had never thought that my life would be like this, यानी कि ऐसी हो जाएगी, ठीक है।
क्या आपने कभी सोचा था तुम मेरे स्टूडेंट बन जाओगे? सोचा था आप लोगों ने कभी कि हम इन मैम से भी english पढ़ेंगे यूट्यूब पर? कभी नहीं सोचा था। तो बस ये सेंटेंस आपके लिए है। Had you ever thought that you would become my students? अब मैंने क्या लिया है तो हमारी हेल्पिंग वर्ब जो हैड है वो आगे आ जाएगी, राइट। अगर ये बोला जाए क्या आपने कभी सोचा नहीं था, तो नहीं के सेंस में भी आप हैडंट का यूज करेंगे। अगला सेंटेंस है हमारा, मैंने कभी सोचा ना था कि तुम ऐसे निकलोगे, यानी कि मैंने कभी भी नहीं सोचा था अपनी लाइफ में कि तुम ऐसे निकलोगे। I had never thought that you would turn out to be, यानी ऐसे बन जाओगे, ऐसे बदल जाओगे, लाइक this, इस तरह से। अगर ये आपने बोलना हो, क्या तुमने कभी सोचा था कि ऐसा होगा, क्या तुमने कभी सोचा था कि तुम्हारी ऐसी कंडीशन होगी, जो भी आपने सेंटेंस बोलना हो, कभी लाइफ में आपने ऐसे सोचा था, उसको आंख बंद करके हैड से बनाएंगे। सेकंड जो सिचुएशन होगी हमारी वो होगी रिक्वेस्ट। अब हम रिक्वेस्ट Would से करते हैं, यानी कि पोलाइट रिक्वेस्ट। अब जब रिक्वेस्ट की बात आती है तो जरूरी नहीं हम Would से ही करें, हम could say भी कर सकते हैं, हम will say भी कर सकते हैं। तो वो सब डिफर भी मैं आपको समझाऊंगी और कैसे कैसे सेंटेंसेस बोले जाते हैं, किस सिचुएशन में बोला जाता है, वो भी हम सीखेंगे। अगली सिचुएशन होगी हमारी डिजायर, यानी कि इच्छा। जब हमें अपनी इच्छा बतानी हो या किसी की इच्छा पूछनी हो, जैसे चाहूंगा, मैं तुम्हारी मम्मी से बात करना चाहूंगा, मैं तुम्हारे पापा से मिलना चाहूंगा, मैं तुमसे बात करना चाहूंगा, कोई भी यानी चाहूंगी के अर्थ में जब आएगा तो हम इस सिचुएशन में सीखेंगे। नेक्स्ट सिचुएशन होगी हमारी why would और what would. ये बहुत ही प्यारी सिचुएशन होगी जो हम डेली अपने कन्वर्सेशन में यूज करते हैं। जैसे एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ, जैसे घर में भाई बहन है और भाई के पर्स से पैसे गायब हो जाते हैं, तो उसका शक किस पे जाता है, बहन पे जाता है कि तुमने मेरे पैसे लिए हैं ना। तो बहन उस सिचुएशन में बोल सकती है कि भाई मैं तुम्हारे पैसे क्यों लूंगी, मैं पापा से तुम्हारी शिकायत क्यों ही करूंगी। इस टाइप के काफी सारे सेंटेंसेस बोले जाते हैं, वो सब हम सीखने वाले हैं, इसको आपने मिस नहीं करना है। I hope ये सब आप जानते होंगे, लेकिन ये यूज आपने नहीं पढ़ा होगा। अगली सिचुएशन होगी हमारे रिफ्यूजल, यानी मना करना। मना करने के सेंस में हम Would का यूज करेंगे। हो सकता है हम Would का भी यूज कर सकते हैं और विल का भी यूज कर सकते हैं। तो किस सिचुएशन में हम Would लगाएंगे और किस में हम विल लगाएंगे, ये सभी कंफ्यूजन आप दूर करने वाले हैं हम इस वीडियो में। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो सीख लेते हैं हमारा पहला जो सिचुएशन है या पहली जो यूज है, रिक्वेस्ट। जब हम किसी से पोलाइट रिक्वेस्ट करते हैं तो उसके लिए हम Would का यूज करते हैं। It means विनम्र निवेदन, कुछ काम कर दोगे क्या। जैसे मैंने कहा क्या आप दरवाजा खोल देंगे, क्या आप दरवाजा बंद कर देंगे, क्या मुझे ये पानी की बोतल पास कर देंगे, इस टाइप से हम सेंटेंसेस को बोलते हैं। तो ऐसे सेंटेंसेस बोलने के लिए हम Would का यूज करते हैं।
जैसे इसके लिए हमारा स्ट्रक्चर होगा Would you please, यानी कि हम सेकंड पर्सन को बोल रहे हैं कि आप ऐसा कर दोगे क्या। उसके बाद आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे, then आप ऑब्जेक्ट लगाएंगे, राइट। केवल आपने बेस फॉर्म का याद रखना है और सेंटेंस बोलना है, और टंग पे आपके आ जाना चाहिए Would you please, right. जैसे हमारा एग्जाम्पल है, क्या आप पानी की बोतल मुझे पास कर दोगे, अगर यहाँ लगा देती हूँ मुझे, मुझे पास कर देंगे, तो हम सेंटेंस बनाएंगे Would you please. आपने Would you please का तो यूज करना है, अब पास करना यानी पास ही होता है। Would you please pass me यानी मुझे, पास मी the, right. अब जरूरी नहीं है कि आप Would का यूज करें। जब भी पोलाइट रिक्वेस्ट की बात आती है तो आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम Would क्यों, कुड का भी तो यूज कर सकते हैं। तो मैं डिफर बताती हूँ आपको। एक तो होता है जो मोर पोलाइट बोलना है तो आप कुड का यूज करेंगे, या आप किसी से ज्यादा यानी कि कोई बड़ा काम करवाना चाहते हैं तो आप कुड का यूज करें। जैसे मैंने कहा क्या आप मेरा एक फेवर कर देंगे, मेरा एक काम कर देंगे, तो आप बोल सकते हैं could you please do me a favour. इस तरह से आप कुड का यूज करेंगे। बड़ी जो काम आपने कराना है, बड़ा काम जो आपने कराना है उसके लिए, या मोर पोलाइट रिक्वेस्ट, Would से भी ज्यादा पोलाइट रिक्वेस्ट आपने करनी होगी तो भी आप कुड का यूज करेंगे। अब बात आती है क्या मैडम यहाँ हम विल का यूज नहीं कर सकते? आप यहाँ पर विल का यूज भी कर सकते हैं। Will you please pass me the water bottle. अब देखो इसके बोलने का तरीका अलग होगा हमारा, तो यहाँ आप विल का यूज करेंगे स्टेट बोलने के लिए। आप हिंदी में देंगे नहीं दोगे, क्या तुम वाटर बॉटल पास कर दोगे, ऐसे यानी कि हम गुस्से में किसी से काम करा रहे हैं कि कर दोगे, देंगे नहीं कर दोगे, तो आप विल का यूज कर सकते हैं, राइट। अगला सेंटेंस है हमारा, क्या आप चुप हो जाएंगे या क्या आप चुप हो जाओगे, ऐसे बोलना है आपको, क्या आप चुप हो जाओगे, तो आप विल का यूज करेंगे यहाँ। Will you, अगर आप प्लीज लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, will you please be quiet, right. अगर आप रिक्वेस्ट कर रहे हो तो आप बोल सकते हो Would you please be quiet.
Okay, इस तरह से आप कुड का, Would का, विल का यूज कर सकते हैं जब आपने बोलना हो, पोलाइट रिक्वेस्ट किसी से करनी हो तब। अब हम चलते हैं अपने अगले यूज की तरफ। जब हम डिजायर की बात करते हैं, या तो हम अपनी इच्छा बताते हैं या दूसरों की इच्छा पूछते हैं, तो उस सेंस में भी हम Would का यूज करेंगे और जो सेंटेंस की सेंस होगी वो आएगी चाहूँगा, चाहूँगी। जैसे इसके लिए हमारा स्ट्रक्चर यूज होगा Would you like to, ये तो आपका कंपलसरी है, इसको आपने याद कर लेना है। Then verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। जैसे मैंने कहा मैं तुम्हारे पापा से बात करना चाहूँगी, तो मैं बोल सकती हूँ I would you like to talk to your father. क्या तुम मेरी मम्मी से बात करना चाहोगे? इस तरीके से मैंने बोला, तो हम बोल सकते हैं would you like to talk to my mom. क्या आप मेरे भाई से मिलना चाहोगे? Would you like to meet my brother. इस तरह से हम Would you like to का यूज करते हैं। अब एक जो है हमारा जो स्ट्रक्चर होता है वो अलग होता है, वो भी मैं आपसे बताती हूँ। यहाँ पर तो है कि यही जो हमारा सब्जेक्ट है काम कर रहा है, हो सकता है मैं चाहती हूँ कोई और भी काम करे, तो उस सिचुएशन में कैसे Would का यूज होता है वो भी सीखेंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं। क्या आप चाय लेना पसंद करेंगे? तो आप यहाँ लिख सकते हो would you like to have tea. क्या आप यहाँ रुकना पसंद करेंगे? यहाँ पे स्पेस नहीं, मैं ऊपर लिख देती हूँ would you like to stay here, यहाँ रुकना पसंद करेंगे। इस तरह से हम Would you like to का यूज करेंगे। अब बात आती है, अगर मैंने सेंटेंस बोला मैं चाहूँगी आप यह काम पूरा करें, इस टाइप से भी तो हम सेंटेंसेस बोलते हैं डेली अपनी कन्वर्सेशन में, तो फिर आपने तो ये सीखा है, तो आप ऐसे सेंटेंसेस को कैसे बनाएँगे वो देख लेते हैं। आप पहले Would का यूज करेंगे, फिर आप लगाएँगे फर्स्ट पर्सन, यानी कि मैं चाहूँगी, यहाँ पर आप आई का यूज करेंगे। फिर लाइक, लाइक के बाद आपने टू नहीं लगाना है, सेकंड पर्सन का यूज करना है। Then आप टू का यूज करेंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से जस्ट पहले, then आप ऑब्जेक्ट का यूज करेंगे, राइट। इस तरह से भी आपको सेंटेंस बनाने आने चाहिए, क्योंकि ऐसे ही सेंटेंसेस डेली कन्वर्सेशन में यूज किए जाते हैं। जैसे हमारा सेंटेंस है मैं चाहूँगी आप यह काम पूरा करें। अब देखो अगर क्या से स्टार्ट होगा सेंटेंस तो Would आप पहले लगाएँगे। अगर हम सीधा सेंटेंस बोलते हो आप सेंटेंस में पहले सब्जेक्ट लगाएँगे, यानी मैं चाहूँगी आई, उसके बाद Would, I Would, अब लगाओगे आप लाइक, I would like, उसके बाद आप सेकंड पर्सन यानी कि आप से मैं ये काम कराना चाहूँगी, यानी कि you, like you to complete this work. इस तरह से आपने सेंटेंसेस बनाने अपने आप से, काफी सारे सेंटेंसेस आप बना सकते हो। मैंने केवल एक या दो एग्जांपल आपको कराए हैं। अब चलते हैं हम अपने अगले यूज की तरफ। अब बात आती है why would. इसका यूज हम किस सिचुएशन में करें? जैसे जब कोई आपके ऊपर कोई ब्लेम लगाए और आप उस ब्लेम का खंडन करें, मना करें, तब आप why would का यूज करेंगे। ठीक है, इसके लिए हमारा स्ट्रक्चर होगा why would subject verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। केवल आपने ये चीज याद रखनी है, राइट। एग्जाम्पल है हमारा, मैं तुम्हारा पेन क्यों लूंगी? यानी कि भाई ने कहा काम करने के लिए पेन निकालने लगा, उसको पेन नहीं मिला, तो उसने बहन से कहा तूने मेरा पेन लिया है ना, तो बहन मना करते हुए बोलते हैं यार मैं तुम्हारा पेन क्यों लूंगी, इस टाइप से ही बोले जाते हैं सेंटेंसेस। तो इस सिचुएशन में आप why would का यूज करेंगे, राइट। तो सेंटेंस होगा why would I take your pen, मैं तुम्हारे पैसे क्यों लूंगी, why would I take your money. जब भी आपने बोलना कोई काम क्यों ही करूंगी, इस सिचुएशन में आप why would का यूज करेंगे, राइट। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, मैं तुम्हारी शिकायत पापा से क्यों करूंगी। भाई ये घर में, हर एक घर में ये कहानी होती है कि तुमने मेरी पापा शिकायत की है ना, फिर मैं क्यों करूंगी तुम्हारी शिकायत पापा से, ऐसे बोले जाते हैं सेंटेंसेस। तो बस आपने why would का यूज करना है। Why would I complain to the papa, why would I complain to the father about you. यहाँ आप पापा भी यूज कर सकते हैं और फादर भी यूज कर सकते हैं, ओके। मेरा भाई तुम्हें गाली क्यों देगा? किसी ने कहा भाई तुम्हारे भाई ने मुझे गाली दी, भाई मेरा भाई तुम्हें गाली क्यों देगा? आपने क्या करना है, english एक्सप्रेशन से आती है, एक्सप्रेस करना होता है। आपके जो फेस का एक्सप्रेशन है वो बताता है कि आप क्या बोलना चाहते हैं, राइट। मेरा भाई तुम्हें गाली क्यों देगा, इस टाइप से बोलते हैं ना, तो बस इस एक्सप्रेशन के लिए आपने why would का यूज करना है। Why would my brother abuse you, इस तरह से आपने why would को याद कर लेना है और ऐसे सिचुएशन में आपने इसका यूज करना है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। What would का यूज आप वहां कर सकते हैं जब आपने बोलना हो इसके सिवा वो कर ही क्या सकते हैं या करेगी ही क्या। ये जरूरी नहीं है why would को आप प्रेजेंट में यूज करें, फ्यूचर में यूज करें या पास्ट में यूज करें। केवल आपने सिचुएशन सीखने किस सिचुएशन में हमें इनको बोलना है। या तो कोई काम आप रेगुलर करते हो या आप कभी-कभी करने वाले हो या किया है आपने, कोई भी सिचुएशन हो आपने केवल इसको याद रख लेना है what would और why would को, यानी कि इसके अलावा वह करेगी ही क्या, इस टाइप के सेंटेंसेस बोले जाते हैं। स्ट्रक्चर वही होगा हमारा, what would subject verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल देखते हैं, वो क्या ही देखेगा इसके अलावा।
क्या ही देखेगा मतलब किसी ने कहा कि वो फोन देख रहा है, हाँ भाई फोन ही देखेगा और इसके अलावा वो क्या ही देखेगा। इस टाइप से जो भी सेंटेंसेस बोले जाते हैं वो हमारे what would say बनते हैं। What would he do except this, यानी कि इसके अलावा और करेगा ही क्या। आपने ये देखना है इसके अलावा और करेगा ही क्या और क्या कर सकता है। कैसे भी आपने बोलना है, बस आपने याद रखना है what would, right. अगला है वो क्या ही कहेगी, भाई उसके पास कोई बात ही नहीं है, अब वो क्या ही कहेगी, मैं क्या ही कहूँ, इस टाइप से सेंटेंसेस बोलते हैं। तो what would she से, क्या ही कहेगी, मैं क्या ही कहूँ। तो मैं बोल सकती हूँ what would I से, मैं क्या ही बोलूं, मैं क्या ही बताऊं, मैं क्या ही तुम्हें समझाऊं। जो भी सेंटेंसेस बोले जाते हैं इस टाइप के वो what would say ही बोले जाते हैं। छोटा सा स्ट्रक्चर लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप डेली कन्वर्सेशन में इसको यूज करते हैं, बस आपने आज के बाद इसको यूज करना है। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा वो क्या ही करेगी, यानी कि क्या कर सकते हो अपनी लाइफ में, क्या ही करेगी और। तो सेंटेंस बोलोगे आप what would she do. इस तरह से आप what would का यूज करेंगे और डेली स्पीकिंग में इसका बहुत ज्यादा यूज किया जाता है। अब हम चलते हैं अपने अगले यूज की तरफ। जब हम रिफ्यूजल की बात करते हैं यानी मना करना, अब जो मना करना होता है दो तरीके से होता है, एक तो स्ट्रेट मना कर दो, एक पोलाइटली बोल के कि मैं ऐसा नहीं करूंगा। इस टाइप से जो भी सेंटेंसेस बनते हैं वो हमारे would से बनते हैं। तो सब्जेक्ट would not, यानी मना करने नहीं की फॉर्म में आएगा तो नॉट लगा दिया है, वर्ब की first form then object. Example देखते हैं, वह तुम्हारे सवालों का जवाब नहीं देगा। जैसे पोलाइटली कहा कि यार वो तुम्हारे सवालों का जवाब नहीं देगा, तो इस सिचुएशन में आप would not का यूज करेंगे। वो नहीं देगा यानी he would not answer your questions, यानी कि जवाब नहीं देगा। मैं इतनी कम कीमत पर यह चीज नहीं बेचूंगा या नहीं बेचूंगी, यानी कि पोलाइटली मना कर यार मैं नहीं दूंगी इस कीमत पे। तो इस सिचुएशन में भी आप would not का यूज करेंगे। I would not sell this things at such a low price, इतने कम कीमत पर। वह इतनी देर रात बाहर नहीं जाएगी, यानी इतनी देर रात या हो गई कि इतनी रात को बाहर नहीं जाएगी, मैं तुम्हारे साथ उसको नहीं भेज सकती इतनी रात को। इस टाइप से भी सेंटेंसेस बोले जाते हैं। She would not go out so late at night, यानी कि रात को, यानी कि इतनी देर तक। मैंने कल गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश की लेकिन हुई नहीं। अब कोई भी चीज आपने करने की कोशिश की और वो हुई नहीं, जिस तरह से मैंने कहा कि मैंने पंखा ऑन किया और पंखा चला नहीं, घूमा नहीं, मूव नहीं किया, तो इस सिचुएशन में भी आप would not का यूज करेंगे।
जैसे मैंने कल गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश की, yesterday I try to start my car but it would not start, वह स्टार्ट नहीं हुई। मेरी मशीन स्टार्ट नहीं हुई, my machine would not start. कोई भी चीज चली नहीं, स्टार्ट नहीं हुई, इस सिचुएशन में आप Would not का यूज कर सकते हैं। तो आज की हमारी अगली सिचुएशन होगी जब हम यूज टू की जगह भी Would का यूज करते हैं। और यूज टू कहाँ यूज होता है आपको पता है, पास्ट की हैबिट को बताने के लिए। तो जब हम यूज टू यूज करते हैं पास्ट की हैबिट को बताने के लिए तो हम Would का यूज क्यों करें, ये क्वेश्चन आपके मन में आएगा। तो इसकी भी एक लॉजिक है, एक सिचुएशन होती है कि हम Would कहाँ लगाएं और किस सिचुएशन में हम Would का यूज नहीं कर सकते हैं, तो वो सीख लेते हैं। यूज टू आप सभी जानते हैं, पास्ट के हैबिट को बताने के लिए हम यूज करेंगे यूज टू, और Would का हम यूज वहां करेंगे जहां हम रिपीटेशन एक्शन की बात करेंगे। कोई काम हम बारी बारी से यानी बार बार करते हैं, तो हो सकता है हम वो पास्ट में भी करते थे और अब प्रेजेंट में भी कर रहे हैं, तो इस सिचुएशन में आप Would का यूज करेंगे। दोनों की सेंस निकलेगी किया करता था, यानी कि पास्ट में किया करते थे आप, हैबिट थी आपकी, तो यूज टू। अगर आप कोई काम रिपीटेशन में कर रहे हैं और वो अब भी कर रहे हैं तो उसके लिए आप Would का यूज करेंगे, राइट। दोनों में डिफर आपको समझ आया। अब आपके सामने मैंने कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, इनमें Would का यूज भी होगा और यूज टू का भी यूज होगा, लेकिन हम डिफर कैसे करें कि कहाँ हम यूज टू का यूज करें और कहाँ हम Would का यूज करें। पहले हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सब्जेक्ट, Would, then verb की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट। अगर आप Would का यूज करते हैं तो, अगर आप यूज टू का यूज करते हैं तो यहाँ पर यूज टू का यूज होगा, we one object, right. ये हमारा स्ट्रक्चर होगा सेंटेंस मेकिंग के लिए, आपने इसको ध्यान रखना है। अब सेंटेंस पे आते हैं। मैं चाय पिया करता था। देखो इस सेंटेंस में क्या है, हैबिट बता रहा है कि मैं चाय पिया करता था। हो सकता है मैं ये बोलूं कि बचपन में मैं चाय पिया करती थी या बचपन में वो ये काम किया करता था, वो हैबिट थी उसकी। तो आप यहाँ पर यूज टू का यूज करेंगे। I use to have have tea, have tea. अब देखो यहाँ पर मैं घंटों उससे बात किया करता था, यहाँ पर रिपीटेशन एक्शन की बात हो रही है। हो सकता है आप अब भी उससे बात किया करते हो, ये भी तो हो सकता है। तो यहाँ पर आप यूज टू का यूज ना करके ओनली Would का यूज करेंगे। I would talk to her for hours and hours, यानी घंटों बात किया करता था। हम साथ बैठा करते थे, तो हम बोल सकते हैं we would sit together. इस तरह से आपने Would का यूज करना है। अब यहाँ देखिए, मैं एक डांसर हुआ करता था। अब यहाँ पर आप पजल हो जाएंगे कि हम यूज टू का यूज करें या Would का यूज करें। यहाँ पर आप बनाएंगे sentence I use to be a dancer. यहां आप ये नहीं लिख सकते I would to be a dancer, यहां ये गलत होगा, ये आपका राइट होगा, क्योंकि स्टेट ऑफ बीइंग में आप कभी भी Would का यूज नहीं करेंगे, वो आपका सेंटेंस गलत होगा। जब भी आपने स्टेट ऑफ बीइंग की बात करेंगे तो आप ऑलवेज यूज टू का यूज करेंगे, Would का यूज नहीं करेंगे, राइट। ये आपने चीज ध्यान रखनी है। दूसरा जो पॉइंट है हमारा, मेरे पास बहुत पैसे हुआ करते थे। I use to have a lot of money, मेरे पास बहुत पैसे हुआ करते थे। लेकिन अगर आपने यहां लगा दिया I would to have a lot of money, तो आपका सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। यहां पर भी आप यूज टू का ही यूज करेंगे, Would का यूज नहीं करेंगे। जब भी आपने पोजेशन की बात करनी होगी तो आप Would का यूज नहीं करेंगे। जब भी आपने स्टेट ऑफ बीइंग की बात करनी होगी तो भी आप Would का यूज नहीं करेंगे। केवल रिपीटेशन एक्शन के लिए आप Would का यूज करेंगे जहां पर आप यूज टू का यूज करते हैं, राइट। तो चलते हैं आप अपनी अगली सिचुएशन की तरफ। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट सिचुएशन है हमारी एक्सपेक्टेड या गैस। जब हम अंदाजा लगाते हैं तो सिचुएशन क्या हो सकती है, अ, जैसे मान लो आपके स्कूल से बच्चे आते हैं दो बजे और उस टाइम किसी ने भी दरवाजा नोक किया तो आप कहते हो ना कौन है, तो किसी ने कहा बच्चे होंगे। ऐसा होता है, हर एक घर में होता है। यानी कि आपका अंदाजा है कि दो बजे स्कूल से बच्चे आते हैं तो जिसने भी दरवाजा खटखटाया तो बच्चे ही होंगे, हो सकता है कोई और भी हो। तो इस सिचुएशन में जब आप अंदाजा लगाते हैं तो आप Would का यूज करते हैं। तो हमारा स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट, Would be और नाउन। पहला सेंटेंस है हमारा it would be the milkman. जैसे सात बजे आपके घर में दूध ही आता है दूध देने के लिए, जब भी कोई सात बजे दरवाजा खटखटाएगा तो आपको लगेगा दूध वाला होगा। तो बस यही सिचुएशन है, ऐसे सिचुएशन में आप Would be का यूज करेंगे।
नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा it would be your father's call. जैसे ऑफिस से किसी के भी पापा का फोन पांच बजे बजता है तो ये कहते हैं ना, बेटे फोन उठाना तुम्हारे पापा का होगा, यानी पापा ने ही फोन किया होगा, डेली पांच बजे ही करते हैं। तो इस टाइप में आप Would बी का यूज करेंगे। She would be watch TV right now, अभी वह टीवी देख रही होगी, यानी अंदाजा है, डेली उसका काम है इस टाइम टीवी देखने का, तो अंदाजा है, तो आप Would बी का यूज करेंगे, राइट। अगली सिचुएशन है हमारी टू एक्सप्रेस योर ओपिनियन। जब आप किसी को अपनी राय देते हैं या, आ, जो तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू है वो बताते हैं, और जो हिंदी निकलती है, मैं तो ये कहूंगा यार तुम्हें उससे बात नहीं करनी चाहिए, मैं तो ये कहूंगा तुम्हें ये कोर्स कर लेना चाहिए, मैं तो ये कहूंगा कि तुम्हें english सीख लेनी चाहिए। इस टाइप से जितने भी सेंटेंसेस बनते हैं, मैं तो ये कहूंगा, यानी मेरी ओपिनियन ये है या मेरी राय ये है, किसी के बारे में हो सकती है, किसी एक्शन के बारे में हो सकती है, उसके लिए आप यूज करेंगे I would say that, then आपका कोई भी सेंटेंस हो सकता है। मैं तो ये कहूंगा तुम्हें उससे बात नहीं करनी चाहिए, I would say that you shouldn't talk to her, मैं तो ये कहूंगा तुम्हें वहां नहीं जाना चाहिए, I would say that you shouldn't go there. इस तरह से आप कोई भी सेंटेंस के बाद लगा सकते हैं, आपने याद कर लेना है I would say that. आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट हमारी सिचुएशन होगी वो देखते हैं। सेकंड कंडीशनल में हम बताते हैं प्रेजेंट टाइम इमेजिनेशन, यानी कि प्रेजेंट में जब हम कोई इमेजिनेशन करते हैं उसके लिए हम Would का यूज करते हैं। एग्जाम्पल है हमारा, अगर मैं तुम्हारा दोस्त होता तो मैं तुम्हारी मदद करता, होता तो मैं ये काम करता, अगर मैं टीचर होता तो तुम्हें पढ़ाता, अगर मैं क्रिकेटर होता तो मैं खेलता, अगर तुम विद्यार्थी होते तो तुम पढ़ते। इस टाइप के जो भी सेंटेंसेस बनते हैं वो हमारे सेकंड कंडीशनल में आते हैं। अगर आपने कंडीशनल सेंटेंसेस नहीं पढ़े हैं तो नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए कंडीशनल सेंटेंस भी बना दूंगी, राइट। If I वर, इसमें क्या शर्त होती है हमारी, जो पहला क्लोज है वो हमारा वर से बनेगा, यहाँ वर का ही यूज होगा, वॉज का यूज नहीं करेंगे, चाहे आपका कोई भी सब्जेक्ट है। Your friend, यानी मेरे फ्रेंड होते, I would help you, तो मैं तुम्हारी सहायता करता। अगला सेंटेंस है, अगर मैं अध्यापिका होती तो तुम्हें पढ़ाती, if I were a teacher I would teach you, यानी कि होती तो मैं तुम्हें पढ़ाती, राइट। ये तो था हमारा सेकंड कंडीशनल। अब हमारा थर्ड कंडीशनल क्या कहता है, पास्ट टाइम इमेजिनेशन की बात करेंगे आप तो Would have का यूज करेंगे, और Would have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होता है। वो पहला जो क्लोज होगा वो हमारा हैड से बनेगा, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, और जो दूसरा क्लोज होगा वो Would have plus verb की थर्ड फॉर्म, राइट।
सेंटेंस है हमारा, अगर वे हमें बुलाते तो हम जरूर जाते। यानी कि कोई पार्टी थी, किसी दोस्त ने किसी को बुलाने के लिए बात की, यानी पार्टी हो चुकी है, अगर बुलाते तो जरूर जाते, लेकिन उन्होंने बुलाया ही नहीं तो हम कैसे जाएं। तो ये सेंटेंस बनेगा if they had invited us, यानी हमें बुलाते, we would have definitely gone, तो हम जरूर जाते। अगर वह अपनी गलती मानता तो सब ठीक हो जाता, लेकिन उन्होंने गलती नहीं मानी इसलिए सब अस्त व्यस्त हो रहा है, सब ठीक नहीं हो रहा है। यानी कि अगर मानता तो सब ठीक हो जाता। एक शर्त है, उसका रिजल्ट उस पर डिपेंड करता है। If he had admitted his mistake everything would be fine, यानी सब कुछ ठीक हो जाता। तो ये थे हमारे कंडीशनल सेंटेंसेस जिसमें हम Would का यूज करते हैं सेकंड जो उसके रिजल्ट की बात करेंगे उस पर। अब हम चलते हैं अपने अगले यूज की तरफ। नेक्स्ट सिचुएशन होती है हमारी रैदर और then, यानी कि मैं ये खाने की बजाय ये खाना पसंद करूंगा, मैं वहां जाने की बजाय घर पे रहना पसंद करूंगा, मैं स-, तुमसे शादी करने की बजाय कवारा मरना पसंद करूंगा। इस टाइप से जो भी सेंटेंसेस बोलने हैं इसकी बजाय ये करना पसंद करूंगा, वो हमारे रैदर देन से बनते हैं। तो स्ट्रक्चर होगा subject would rather than verb की बेस फॉर्म यानी कि फर्स्ट फॉर्म, then verb की फर्स्ट फॉर्म। अगर ऑब्जेक्ट है तो आप ऑब्जेक्ट यूज करेंगे, राइट। यानी की अपेक्षा या की बजाय। एग्जाम्पल से सीखते हैं, मैं इंतजार करने की बजाय अब चलना पसंद करूंगा। तो जो चलना पसंद करूंगा वो आपका पहले आएगा। I would rather live यानी कि छोड़ना जाना पसंद करूंगा, now then wait यानी कि इंतजार करने की बजाय। यहाँ आप बार बार सब्जेक्ट का यूज नहीं करेंगे then के बाद, ठीक है, एक बार यहाँ यूज करना है आपने। मैं मीठा खाने की बजाय नमकीन खाना पसंद करूंगा, तो I would rather eat salty food than sweet food, यानी कि मीठे की बजाय। एक सिचुएशन हमारी होती है यानी कि I wish वाले सेंटेंस, मैं चाहता हूं, इस टाइप से बोले जाते हैं। तो I wish के लिए आप Would का यूज भी कर सकते हैं और कुड का यूज भी कर सकते हैं, दोनों ही यूज आपके लिए बेटर रहेगा, चाहे आप प्रेजेंट में बोले चाहे आप फ्यूचर में बोले। तो सेंटेंस हमारा, मैं चाहता हूं कि तुम यहाँ ठहरो, यानी कि रात को यहाँ ठहरो, मैं ये चाहता हूं। तो I wish, आप I wish तो लगाएंगे, then आप सब्जेक्ट का यूज करेंगे, फिर आपका Would आएगा, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, then object. ये हमारा स्ट्रक्चर हो जाता है। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ I wish, उसके बाद सब्जेक्ट, Would, वर्ब की बेस फॉर्म और ऑब्जेक्ट, ये हमारा स्ट्रक्चर होगा, राइट।
तो मैं चाहती हूं या मैं चाहता हूं, I wish you would stay here tonight, यानी आज रात को आप यहीं ठहरो, ऐसा मैं चाहती हूँ। इस टाइप से आप Would का यूज करेंगे। मैं चाहता हूं कि तुम सब अचीव करो, प्राप्त करो, यानी I wish, मैं चाहता हूं, you would achieve everything, यानी कि जो भी आपने अपने जीवन में अचीव करना है वो सब कुछ आप अचीव करें। तो आज हमारे Would के सभी यूजेज कंप्लीट होते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपने फर्स्ट पार्ट में, सेकंड पार्ट में और थर्ड पार्ट में Would को Detail से पढ़ लिया है। अब आपको Would से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है, सीखा है तो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।